Hello my dear friends and scholars, welcome back to all of you once again to your own channel Aanand The Law Concept ATLC. Friends, today we are going to discuss most important articles of the United Nations Charter जो कि आपके UGC NET JRF के लिए, PCS civil judge के पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, जहां कहीं भी यूएन चार्टर आता है। तो एक चीज़ मैं आपको पहले बता दूं, अगर आप कोई कोर्स जो कि एपीओ या judiciary exam से रिलेटेड हमारी एकेडमी से प्राप्त करना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए नंबर nine four five triple two zero seven five seven पर बहुत सारे एस्पिरेंट्स की तरह लाभ उठा सकते हैं ज्वाइन करके बैच। एक चीज़ और, हमारे पास रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी हैं, आप जल्दी ख़त्म करना चाहते हैं, जो कि आजकल के एस्पिरेंट्स का सबसे मोस्ट फेवरेबल तरीका है किसी भी सब्जेक्ट को ख़त्म करने का, क्योंकि लाइव सेशंस के रिकॉर्डेड वीडियोस हैं, इसलिए एज सच पूरा एलोबरेटिव आपको जल्दी से नहीं मिलेगा जो उसमें मिल रहा है। बहरहाल यूजीसी नेट और पीसीएस जे के लिए important articles part number one of the video आपके सामने है। देखिए, इसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपको जानना है। ये Part-1 है, तो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स यहाँ पर जर्नली हम जर्नली जर्नली इस टाइम इस वाली स्लाइड में है, कंपोजिशंस के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, किन किन का कंपोजिशन है, आर्टिकल्स याद होने चाहिए। जैसे the general assembly का कंपोजिशन कहाँ पर है, आर्टिकल 9 में है। सिक्योरिटी काउंसिल का कंपोजिशन कहाँ है, 23 में है। 61 में क्या है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल का है। ट्रस्टीशिप काउंसिल 75 में है, 93 में आईसीजे है और द सेक्रेटरीट 97 में है। तो पहली बात तो ये आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हैं किसी भी एग्जाम के लिए जहां पर आपका ये यूएन चार्टर अप्लाई किया जाता है। अब बात करते हैं कि जो सेक्शन 9, आर्टिकल 9, सॉरी आर्टिकल 9 बात करता है जनरल असेंबली के कंपोजिशन की। तो आप इसमें देखने को पाएंगे कि इसके कंपोजिशन में लिखा है कि the General Assembly shall consist of all the members of the United Nations. जितने भी यूनाइटेड नेशंस के मेंबर हैं वो सभी के सभी क्या समझे जाएंगे, जनरल असेंबली के भी मेंबर समझे जाएंगे। Each member shall have not more than 5 representatives in the General Assembly. जो कोई भी मेंबर है वो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम जो अपना रिप्रेजेंटेटिव भेज सकता है जनरल असेंबली के लिए, वो क्या सीमा तय रखी गई, 5 लोग, 5 लोग से ज़्यादा नहीं भेज सकते हैं आप। दूसरा सिक्योरिटी काउंसिल एससी, ये देखिए बहुत शॉर्ट में याद करा रहा हूँ आपको, ज़्यादा डीप में नहीं। हमारी जो एकेडमी है उसकी टैगलाइन ही यही है, क्या, सिलेक्शन बेस्ड स्टडी या सिलेक्शन बेस्ड कॉन्सेप्ट क्लियरिंग। तो ये बात समझिएगा, इस चीज़ को मानिए कि आपको सिलेक्शन लेना है, आपको उस सब्जेक्ट में मास्टरी नहीं करनी है, ना ही पीएचडी करनी है। You are selected, तो आप सिलेक्शन की नज़र से पढ़िए, आप टीचर की नज़र से मत पढ़िए कि हाँ मुझे किसी को डिलीवर करना है ना। आप कंपटीशन क्रैकर हैं, ये बात अगर नीयत में डाल करके पढ़ेंगे तो आपका पढ़ने का तरीका अलग होगा। अदरवाइज सिलेक्शन बेस्ड स्टडी नहीं कर रहे होंगे आप, तो फिर यकीन मानिए आप कुछ नहीं कर रहे होंगे, आप बहुत अच्छे सब्जेक्ट के मास्टर हो जाएंगे, लेकिन क्रैक नहीं कर पाएंगे एग्जाम्स। खैर, सिक्योरिटी काउंसिल क्या है, 23 में दे रखा है, लिटरली याद कर लीजिएगा। क्या कहता है, इसमें कुल कितने मेंबर्स हैं, Republic of China, France, Soviet Socialist Republics, all the United Kingdom, Britain, Northern Ireland and the United Nations of the Americas, ये सब कुछ हैं। छः इसमें नॉन परमानेंट मेंबर्स भी होते हैं। जल्दी से ये नहीं पूछता है सिक्योरिटी काउंसिल किस आर्टिकल में दे रखा है, 23, ये पूछेगा आपसे। फिर इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के बारे में पूछता है, आर्टिकल पूछता है, 61 में दे रखा है। क्या कंपोजिशन, 18 मेंबर्स होंगे जिनका इलेक्शन बाय the क्या कहते हैं आपके जनरल असेंबली के द्वारा होगा, टेन्योर उनका 3 साल के लिए होता है। कौन कैसे गया कुछ नहीं याद करना है, सिर्फ आर्टिकल याद कीजिए। जब याद करने की बारी आएगी मैं बताऊंगा आपको कि क्या चीज़ इसमें कीवर्ड याद करना है। अभी आपको क्योंकि आर्टिकल है, कंपोजिशन है, इस वजह से इसमें ज़्यादा अंदर नहीं जाना है। एलिजिबल होते हैं या नहीं होते री इलेक्शन के लिए इमीडिएटली, तो होते हैं, होते हैं। ये बात 61 में बात कही गई है। 75 में बात करते हैं तो the trusteeship council, इसका कंपोजिशन इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए इसको याद मत कीजिएगा। बस हाँ, ट्रस्टीशिप काउंसिल कहाँ दे रखी है, 75 में दे रखी है, ये बात आप जरूर ध्यान रखिएगा। ठीक है, प्रीवियस ईयर्स के पेपर में आप देखेंगे बहुत फेवरेट क्वेश्चन रहा है, कंपोजिशन नहीं रहा है, आर्टिकल सीधे रहा है। 93 the International Court of Justice ICJ के बारे में है। कंपोजिशन क्या कहता है कि जितने भी यूनाइटेड नेशंस के मेंबर हैं वो इस फैक्टो मतलब कि अपने आप ही क्या माने जाएंगे, आईसीजे के मेंबर्स माने जाएंगे। A state which is not a member, ये भी पूछता है किसमें ये लिखा गया है कि अगर कोई मेंबर नहीं है यूनाइटेड नेशंस का फिर भी वो चाहे तो पार्टी बन सकता है आईसीजे में, ये कहाँ लिखा गया है, आर्टिकल 75 में। क्या दिक्कत है भाई, क्या लिखता है, a state which is not a member of the United Nation may become a party on the condition to be the determined in each case by the General Assembly upon the recommendation of the Security Council. किसकी रिकमेंडेशन पे, सिक्योरिटी काउंसिल की। और क्या कहते हैं, कौन डिटरमाइंड करेगा, जनरल असेंबली। तो ये बात आप बहुत ध्यान रखिएगा। आर्टिकल 97 सेक्रेटरीट सचिवालय क्या कहता है, the secretariat shall comprises a secretary general and the staff. कोई निश्चित सीमा नहीं दी गई है स्टाफ की, जैसा उचित समझेंगे वैसे रख लेंगे। तो सीधी सी बात समझिए, ज़्यादा बकवास में मत पड़िएगा कि क्या है कैसा है। आर्टिकल जरूर याद रखिएगा 97, क्योंकि एक ऐसा यूनाइटेड नेशंस वाला पार्ट है ये जिसमें आपको टू the point पूछेगा और सारे आर्टिकल भी नहीं आपको याद करने हैं। सारे आर्टिकल याद करने बैठ जाएंगे ना तो आप उस सब्जेक्ट को तो बहुत अच्छे समझ जाएंगे, दूसरा सब्जेक्ट डूब जाएगा। तो ये बात समझिएगा। ये सेक्शन याद हो गया, सेक्शन 9, 23, 61, 75, 93 एंड 97, इसको रिपीट करते रहिएगा। इसी तरीके से छोटे छोटे वीडियोस के रूप में आपको मैं पूरा आपका यूनाइटेड नेशंस खत्म करवा दूंगा चार्टर। ठीक है, all the best, keep study and keep liking, keep subscribing the channel and also share. भाई शेयर करो, सबको भेजो, बेनिफिट पहुंचाओ, तब और और सारी चीज़ें ताकि आपके लिए किया जाए इसी चैनल पे। चलिए मिलते हैं, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।